Force on a current carrying conductor in uniform magnetic field. तो जैसा हम जानते हैं कि अगर कोई चार्ज magnetic field में मूव करता है तो उस पर force लगता है, और किसी conductor में अगर current फ्लो कर रही है तो वो है current कैरिंग conductor. तो current का मतलब है कि उसमें चार्ज मूव कर रहा है। तो उस conductor को अगर magnetic field में लाके रखें और उसमें current फ्लो हो रही हो तो उसमें फ्लो होने वाले हर चार्ज के ऊपर force लगेगा, यानी conductor के ऊपर force लगेगा। कितना force लगेगा और किस डायरेक्शन में लगेगा ये देखेंगे आज के वीडियो में। तो मान लीजिए ये एक चार्ज पार्टिकल है, इस पर Q charge है, तो इस चार्ज पार्टिकल पर लगने वाला force होगा Q V cross B। यहाँ पर Q इस पार्टिकल के ऊपर चार्ज है, V इसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी है और B magnetic field की स्ट्रेंथ है, और इस force का मैग्नीट्यूड होगा Q V B sine theta. तो ये इस चार्ज पर लगने वाले force का मैग्नीट्यूड है, यानी एक चार्ज के ऊपर। हमें निकालना है current कैरिंग conductor के ऊपर कितना force लग रहा है। तो यहाँ पर एक conductor रखा इस तरह से कि magnetic field से इसका एंगल थीटा डिग्री है, और इस conductor में current फ्लो हो रही है, उसका डायरेक्शन है अपवर्ड डायरेक्शन, यानी नीचे से ऊपर की तरफ current फ्लो कर रही है। और current का मतलब होता है कि पॉजिटिव चार्ज मूव कर रहा है। तो हर चार्ज के ऊपर लगने वाले force का मैग्नीट्यूड होगा E, यानी ये प्लस चार्ज, और ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी, magnetic field और साइन थीटा, यानी ये थीटा एंगल। तो ये एक चार्ज के ऊपर लगने वाला force है। तो हमें निकालना है कि टोटल चार्ज पे कितना force लग रहा है। तो इस conductor में टोटल कितने चार्ज हैं, तो यूनिट वॉल्यूम में चार्ज n होते हैं, तो इसके पूरे वॉल्यूम में कितना चार्ज होगा। तो पूरे वॉल्यूम के लिए इसकी लेंथ कंसीडर की L और area of cross section A, तो इसका वॉल्यूम हो गया A into L, यानी area of cross section into length. तो इस conductor में टोटल चार्ज होगा, यूनिट वॉल्यूम का चार्ज को इसके वॉल्यूम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा एन ए एल, इतना चार्ज होगा इसके अंदर। तो एक चार्ज के ऊपर इतना force लग रहा है E V D B sine theta, तो इतने चार्ज पर कितना force लगेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो force on total charge N A L into E V D B sine theta. इसको ऐसे लिखते हैं कि L को यहां पर लिख देते हैं B से पहले, तो ये है N E A V D, ये कहलाता है current. ये डेरिवेशन हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, उसका हम लिंक यहाँ पर सजेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर हो गया I और यह है एल बी साइन थीटा, तो ये हो जाएगा I L B sine theta. तो इतना force लगेगा इस conductor के ऊपर। अब देखते हैं कि force का डायरेक्शन क्या होगा। अगर फील्ड का डायरेक्शन लेफ्ट टू राइट है, जैसे यहाँ पर है लेफ्ट टू राइट, तो ये फील्ड का डायरेक्शन है लेफ्ट टू राइट, और चार्ज के मूवमेंट का डायरेक्शन है अपवर्ड, यानी ये ऊपर की तरफ।
तो इस पर लगने वाला force जो होगा वो इनवर्ड डायरेक्शन में होगा, अंदर की तरफ, यानी स्क्रीन से अंदर की तरफ। तो यहाँ पर लगने वाला force जो है वो इनवर्ड force होगा। अब देखते हैं इसका वेक्टर फॉर्म। तो वेक्टर फॉर्म के लिए L को हमने वेक्टर मान लिया कि इसके वेक्टर का डायरेक्शन है ये अपवर्ड डायरेक्शन, और फील्ड का डायरेक्शन है ये लेफ्ट टू राइट, और ये एंगल है इसके बीच का थीटा। तो ये एंगल थीटा है साइन थीटा, तो इसका मतलब ये L और B का क्रॉस प्रोडक्ट है। तो ये L cross B हो सकता है या फिर B cross L हो सकता है। इन दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड होता है I L B sine theta होता है। तो इसमें ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है। तो इन दोनों में से क्या सही है इसको समझने के लिए हम देखते हैं right hand rule. Right hand rule में अगर थंब का डायरेक्शन है force का डायरेक्शन, तो ये जो उंगलियों का डायरेक्शन है ये वेक्टर का डायरेक्शन है, यानी ये L से B की तरफ है या B से L की तरफ है। यहाँ पर ये थंब का डायरेक्शन जो है ये स्क्रीन के बाहर है, यानी आउटवर्ड डायरेक्शन है, और यहाँ पर force का डायरेक्शन है इनवर्ट, यानी यहाँ force लग रहा है इनवर्ट डायरेक्शन में। तो इस थंब को अगर इन्वर्ट कर देंगे तो ये उंगलियों का डायरेक्शन ऐसे ना होकर ये इस तरह से होगा, ऐसे, यानी L vector से ये B vector की तरफ। तो ये L cross B ये सही है। तो ये है इसका वेक्टर फॉर्म।